हम्म चलिए आप लोग को डाउट है बेटा पीवाईक्यू में, इसे क्वेश्चंस लगा लिए जाए हम लोग। पहला क्वेश्चन हाँ तो क्वेश्चन लगाने के पहले बेटा कुछ फॉर्मूला रिकॉल कर लिया जाए। हाँ बेटा जल्दी से देखो। हम्म ए बेटा बात नहीं करो। गरिमा बेटा नंबर ऑफ़ मोल का फॉर्मूला बताइए मास के टर्म पे। हाँ। हम्म नंबर ऑफ़ मोल का formula given mass upon molar mass. कोई डाउट नहीं ना इसमें किसी को? फॉर्मूला ये शीट ये पीवाईक्यू का है है ना? तुम्हारे का नहीं है ये? है। हाँ हाँ। भाई, फिर मोल का एक और फॉर्मूला होता है गिवन वॉल्यूम अपॉन 22.4 याद आ रहा है ना? अभी करवा नहीं रहा, फॉर्मूला पहले रिकॉल करवा दूँ। बेटा, वॉल्यूम अगर लीटर में होता है तो 22.4 ml में होगा तो 22,400 मिलीलीटर। तीसरा आता बेटा number of particles upon Avogadro number, याद है ना? अगर मॉलिक्यूल हो एटम निकालना हो तो एटॉमिसिटी का मल्टीप्लाई भी करते हैं, याद आ रहा है ये? हम्म चलिए। फिर हम लोग स्टोइकियोमेट्री पढ़ा गया था, स्टोइकियोमेट्री किसको रिप्रेजेंट करता है? स्टोइकियोमेट्री किसको रिप्रेजेंट करता है बेटा? हाँ, मोल को, वॉल्यूम को, है ना, या मोलर मास को, याद आ रहा है? अगर स्टोइकियोमेट्री दो एलिमेंट का सेम है तो उनका मोल सेम, वॉल्यूम सेम, है ना? स्टोइकियोमेट्री डबल तो मोल वॉल्यूम डबल, यानी जिस रिस्पेक्ट में स्टोइकियोमेट्री चेंज होगा वॉल्यूम और मोल भी उसी रिस्पेक्ट में चेंज हो जाएगा। क्लियर है ये चीज? उसके बाद पढ़ा गया था कि नॉर्मल स्टोइकियोमेट्री तभी तक अप्लीकेबल होता है जब तक एक ही रिएक्टेंट की वैल्यू देती है। अगर एक से ज्यादा रिएक्टेंट आ जाएगा तो पहले क्या लगाएँगे? लिमिटिंग रीजेंट। लिमिटिंग रीजेंट क्या होता है? ऐसा रीजेंट जो रिएक्शन में पूरी तरह से कंज्यूम हो जाए उसको बोलेंगे बेटा लिमिटिंग रीजेंट या लिमिटिंग रिएक्टेंट। यही रिएक्टेंट है जिसमें प्रोडक्ट पूरी तरीके से डिपेंड करेगा। इसको चेक करने का तरीका क्या है? Given value upon stoichiometric coefficient, यही लेते हैं ना बेटा। गिवन वैल्यू पे क्या लेते हैं? या तो मोल या तो वॉल्यूम, है ना? यानी मास दिया हो या पार्टिकल दिया हो तो पहले किसमें कन्वर्ट कर लें, मोल या वॉल्यूम में। जो रिएक्टेंट बच जाता है बेटा उसको क्या बोलते हैं? एक्सेस रीजेंट या रिएक्टेंट। क्लियर है? जो खत्म, एक्सेस रीजेंट है, है पीवाईक्यू लगा रही हूँ इसमें है, करवा रहा हूं अभी। बोलता भी है कि एक्सेस कौन है। लिमिटिंग वाला तो पता चल जाएगा, जो बच जाएगा वो एक्सेस हो गया। अब एक्सेस वाला तो बताना आसान होता है, एक क्वेश्चन आता है, पूछता है कि कितना एक्सेस है ये, कितना बचेगा, वो निकालना है। तो चलिए शुरू से क्वेश्चन कर लिया जाए। A I P M T two thousand nine का क्वेश्चन है ये, पहला ही है। लिखा है 10 ग्राम हाइड्रोजन, है ना, 10 ग्राम हाइड्रोजन और 64 ग्राम ऑक्सीजन O2 fill किया जा रहा है एक बर्तन में और उसको एक्सप्लोड कर दिया जा रहा है। एक्सप्लोड का मतलब बेटा जला दिया जा रहा है। बोलिए क्लियर है? बोल रहा है कि कितना वाटर प्रोड्यूस होगा मोल में, number of moles of water बताना है, कितना प्रोड्यूस होगा। ये क्वेश्चन मैंने करवाया था। चलिए फिलहाल लो बेटा शीट, क्वेश्चन क्लियर है?
हाँ बताओ कैसे लगेगा? 10 gram hydrogen react with 64 gram of oxygen to produce water. हाँ आ बेटा रिएक्शन क्या होगा? H2 plus O2 gives H2O। हाँ और सर पॉज कर दें? कितना है बेटा नंबर? तब समोसा खा, तुमको नहीं खाना है तो दो समोसा लिए है। हाँ तुम खा बेटा। हाँ हम्म, चलिए बेटा। हाँ हाँ पहले पढ़ लिया जाए, खाती रहो तुम लोग, खाते रहो। अभी बताइए पहले स्टैक्योमेट्री का क्वेश्चन है ये कि नॉर्मल क्वेश्चन है ये? रिएक्शन दे दिया बेटा, बोला हाइड्रोजन ऑक्सीजन से रिएक्शन करा, पानी बन रहा है, बैलेंस कर लीजिए, two H two O gives आ गया। क्वेश्चन रीड करो पहले, क्वेश्चन रीड करो तुमको, है ना। चलो बेटा बैठो, आप किए गई तो उसको धकेल देंगे, जाना तो दरवाजा बंद करके जाना। हाँ बेटा चलो बताओ कैसे होगा क्वेश्चन ये? हो गया ना बेटा? सुनिए, रिएक्शन दे दिया ना, सुनिए फिर से क्वेश्चन लिखा है, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन को एक बर्तन में रख के एक्सप्लोड कर दिया जा रहा है, मतलब है ना, बर्न करा दिया जा रहा है, तो प्रोड्यूस क्या होगा वहाँ पे? वाटर। हाँ स्टैक्योमेट्री है तो नॉर्मल स्टैक्योमेट्री है कि लिमिटिंग है? कैसे बेटा, एक से ज्यादा रिएक्टेंट का वैल्यू दिया नहीं है, नॉर्मल स्टैक्योमेट्री है कि लिमिटिंग है? लिमिटिंग है। चलिए लगाया जाए क्वेश्चन। क्वेश्चन क्लियर हो गया अभी? चलिए लगाइए यहाँ पे बेटा, यहाँ पे देखो मास ऑफ हाइड्रोजन कितना दिया था? हाइड्रोजन बेटा टेन ग्राम, हाइड्रोजन का मास। मास ऑफ ऑक्सीजन कितना दे दिया है? सिक्सटी फोर ग्राम। साफ पता है एक से ज्यादा रिएक्टेंट देगा तो पहले लिमिटिंग निकालेंगे। तो चलिए एक काम करिए, यहाँ पे लिमिटिंग निकालने के लिए क्या निकालना होता है? गिवन वैल्यू, गिवन वैल्यू पे मोल या तो वॉल्यूम, यही लेते हैं ना बेटा। तो एक काम करो, number of mole of hydrogen निकालो, तो formula given mass upon molar mass. Given mass कितना बेटा? टेन, और हाइड्रोजन का टू होगा ना बेटा, एच टू है, फाइव मोल आ गया। Number of mole of oxygen निकालिए, give sixty four by thirty two आ गया टू। हाँ अभी आपको चेक करना है लिमिटिंग रिएजेंट, चेकिंग, हाँ कम होगा ना, टू बाई वन और five by two, oxygen limiting हो गया। हाँ चेकिंग फॉर लिमिटिंग में करते क्या है, गिवन वैल्यू लेते हैं बेटा, गिवन वैल्यू पे मोल लेंगे और स्टोइकियोमेट्री हाइड्रोजन की कितनी है, टू, सिंप्लीफाई करेंगे तो कितना आएगा, टू पॉइंट फाइव।
दे दो बेटा, लेकिन दरवाज़ा बंद कर दो हाँ अब बताओ बेटा। लिमिटिंग है। एक्सेस कौन है? हाइड्रोजन? भाई हाइड्रो ऑक्सीजन की रेशियो कम है ना? ऑक्सीजन क्या हो गया बेटा? लिमिट इसकी स्टैक्योमेट्री लेते हैं ना बेटा। गिवन वैल्यू अपॉन स्टैक्योमेट्री आ गया बेटा। तो ऑक्सीजन क्या हो गया यहाँ पे? लिमिटिंग रीजेंट यार अगर ऑक्सीजन लिमिटिंग है तो हाइड्रोजन क्या हो जाएगा? Excess H two is excess reagent चलिए, यानी प्रोडक्ट कौन बनाएगा? हाइड्रोजन की ऑक्सीजन ऑक्सीजन और पूछा है हाइड्रोजन का मोल बताइए। क्वेश्चन रीड कर ली हो। चलो स्टैक्योमेट्री पे आइए। इसकी स्टैक्योमेट्री इसकी स्टैक्योमेट्री स्टैक्योमेट्री डबल तो मोल डबल ऑक्सीजन का मोल टू तो पानी का मोल फोर आ गया। Number of mole of H two O equals to two into number of mole of oxygen दिया है ऑप्शन में four. Number of mole of oxygen two into two आ गया फोर। क्लियर है ये? देख लेना ए आई ट्रिपल ई में इस टाइप का क्वेश्चन था वैल्यू केवल बदला है ये ए आई ट्रिपल ई का क्वेश्चन लिख लीजिए बेटा सॉल्व कर लेते नोट कर लो। हद है, सब आ गया शायरी मारने अब। आ गया बेटी। हेलो हेलो डाइटिंग पे हो? नहीं, मेरा मन नहीं, मैं खाना खा के आ रहा हूँ तुरंत। हाँ बेटा, दूसरा। दूसरा क्वेश्चन है नंबर ऑफ़ एटम्स निकालना बेटा। सीट देख लीजिए आप लोग। ए बेटा सीट देखते रहो। लिखा है फाइंड नंबर ऑफ़ एटम्स यानी क्या निकालना है? नंबर ऑफ़ एटम निकालना है। In zero point mole of number of mole कितना दे दिया है? ज़ीरो पॉइंट वन दे दिया है। और गैस कौन सी दे दी है? ट्राई एटॉमिक एटॉमिसिटी कितनी दे दी? थ्री बोलो क्लियर है? हम्म अब अवोगैड्रो नंबर की वैल्यू दे दी है। तो जल्दी बताओ नंबर ऑफ़ एटम का फॉर्मूला मोल के टर्म पे। Mole mole into Avogadro number. अरे ऐसे पढ़ा गया था ना, number of mole equals to atom upon Avogadro number. कोई बात नहीं बेटा, ये याद है ना आपको? तो एन को इधर लाओगे तो क्या निकलेगा? Number of atom equals to mole into Avogadro number. आ रहा है ना? चलिए, मोल कितना दिया बेटा? 0.1 अच्छा ध्यान दीजिएगा, बोला है कि मॉलिक्यूल है, क्वेश्चन में लिखा है ट्राईएटॉमिक गैस। ट्राईएटॉमिक गैस का मतलब मॉलिक्यूल हो गया वो, है ना? तो बताओ, मॉलिक्यूल देता है बेटा और एटम निकालते हैं तो एटॉमिसिटी का भी तो मल्टीप्लाई करते हैं। हाँ तो अवोगैड्रो नंबर की वैल्यू है six point zero two ten to the power twenty three into three. Simplify करिए, आ गया सिक्स थ्री जा एटीन, वन पॉइंट एट आएगा, one point eight into ten to the power twenty three.
हाँ into ten to the power twenty three, तीसरा है ना, ठीक है। हम्म, लगा है इस पे टिक, दोनों लगा लो। मौसी मौसी यहाँ देखो, क्वेश्चन नहीं है तुम्हारे पास, इधर आ जाओ ना, इन लोग के सीट पे बैठ जाओ। कोई ब-, एक मिनट, बायो का कोई है क्या इसमें? अच्छा ओ, चलो लाओ बेटा। तीसरा क्वेश्चन, ये क्वेश्चन मैं करवाया हूँ, खुद निकालिए। लिखा है which has maximum number of molecule. Maximum number of molecule किसके पास है? आई ऑप्शन दे दे रहा हूँ यहाँ पे। पहला है 64 gram of sulphur trioxide, atomic weight, दांत कितना बेटा तुम्हारे मुँह में? 32, बस। 48 ग्राम ओजोन, और लास्ट दे दिया है यहाँ पे 8 ग्राम ऑफ हाइड्रोजन। चलिए निकालिए, पता है ना मैक्सिमम या मिनिमम के केस में क्या निकाल लो directly, mole. Fourth option eight by two four, sixty four by, हाँ, फोर्टी फोर बाई वन और forty eight by one, one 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 one. ये तो और कम आएगा, सल्फर ट्राइऑक्साइड, डाइऑक्साइड है ये, तभी तो वही आएगा ना ये। हाँ, वन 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 सबका आ रहा है, इसका आ रहा है 2। आ गया बेटा प्रीति? हाँ, इसका 4 आएगा, बाकी सबका 1 1 आ रहा है। तो जेई वाले ये मत सोचिए कि ऐसा क्वेश्चन नहीं है, पीवाईक्यू आप देखिए क्वेश्चन मिलेगा इस टाइप का। आ गया बेटा? हम्म। खोलो पीवाईक्यू इस बुकलेट में नहीं बेटा, पीवाईक्यू भी देखा जाता है ना। हटा दूँ इसको? चलिए धाकड़ क्वेश्चन, मोले-, मोलरिटी यहाँ नहीं लगाओगे, कॉपी रीचेकिंग का ऑप्शन आ रहा है तो पता नहीं। हाँ चलिए पहले एक आसान सा कर लिया जाए। हाँ इसके जस्ट बाद वाला ये बता रहा हूँ, एम सोल्यूशन वाला लिखा है बेटा, इक्वल मास है, इक्वल मास है हाइड्रोजन, ऑक्सीजन और मीथेन का, है ना। हाइड्रोजन, ऑक्सीजन और मीथेन का इक्वल मास लिया गया है और उसको एक कंटेनर में लिया गया है। कंटेनर का वॉल्यूम कितना है, वी, है ना। बोला है कि गैस के वॉल्यूम का रेशियो कितना होगा, निकालिए। The ratio of volume of gases, बैठे बेटा, हम क्लास में थे सुबह जब देखें वही नौ बजे के आसपास भेजे हो ना? हाँ। तो सो, अरे अब सोए हैं, उठे हैं सुबह आठ बजे, तुरंत नाइन, नौ बजे क्लास थी, क्लास लेके क्लास ही ले रहे थे अभी। अभी बता देंगे, चलो। देखे हैं, मैं ये बस हम देखेंगे तो मैसेज किए हो, अभी क्वेश्चन भी नहीं देख पाए। बताना बेटा ये। हम्म। चलो क्वेश्चन पिक करो। लिखा है कि तीन गैस है, तीनों का मास इक्वल है, पढ़ाई हो ना? और ये गैस कौन सी है? हाइड्रोजन, ऑक्सीजन और मीथेन। इसके बाद वाला पहले बता दें, है ना? तीनों का बेटा मास इक्वल है तो मान लीजिए तीनों का मास कितना है? एक्स। हो गया ये? हम्म अब इसके बाद देखिए, फिर लिखा है, कहाँ गया? हाँ। सेम कंटेनर में लिया जा रहा है और कंटेनर का वॉल्यूम भी है 27 डिग्री सेल्सियस पे। बोला है दिया नहीं है बेटा 27 डिग्री सेल्सियस 300 है ना, इस पे लगा लो। Ratio of volume of gases, अरे एनटीपी हो गया ना ये 298 लेते हैं 300 हो गया ये। गैस के वॉल्यूम का रेशियो बता दीजिए। तो बेटा चलो जल्दी से बताओ, हाइड्रोजन का वॉल्यूम निकालेंगे तो क्या आएगा? हाँ वॉल्यूम बोला ना, वॉल्यूम, गैस के वॉल्यूम का रेशियो निकालना है। रुको तो पहले तीनों गैस का वॉल्यूम निकाल लूँ यहाँ पे। Volume of hydrogen, volume of oxygen, volume of C H four. बोलो क्लियर है? जरा ये बताओ बेटा, मोल का फॉर्मूला क्या होता है वॉल्यूम के टर्म पे? वॉल्यूम अपॉन 22.4 है ना? तो ratio of volume of gases, हाँ तो ठीक तो है। तो बेटा वॉल्यूम निकालोगे तो क्या होगा? मोल इंटू 22.4, यही तो आना है ना? मोल इंटू 22.4, बोलिए क्लियर है ना पूरा ये? मोल इंटू 22.4। जरा बताओ हाइड्रोजन का मास कितना दिया है? एक्स, यही है ना, सबका मास बोला है सेम है। तोड़ोगी ना मोल को तोड़ोगे तो क्या आएगा? Given mass upon molar mass. और H2 का मोलर मास बेटा टू, यही आएगा ना, X by two into twenty two point four. Clear है ये सबको? यहाँ बताओ ऑक्सीजन का निकालोगे तो फिर वही होगा N into twenty two point four. बताइए इसका मास एक्स है और ऑक्सीजन का molecular weight thirty two, twenty two point four हो गया। यहाँ पे आइए, इसका मास एक्स और मीथेन का molecular weight sixteen, twenty two point four. Simplify मत करिएगा क्योंकि रेशियो लेना है, सब कट जाएगा। बोलो यहाँ तक क्लियर है? बोला है तीनों के वॉल्यूम का रेशियो बताइए। हाँ देख ले रहे हैं, volume of oxygen, volume of methane. चलो बेटा हाइड्रोजन का वॉल्यूम क्या है? X by two into twenty two point four.
ऑक्सीजन का है x by thirty two into twenty two point four और लास्ट वाला दे दिया है x by sixteen into twenty two point four. बोलो सबको क्लियर? चलो कट्टी कुट्टा खेलने आता है ना। X से x कट गया, 22.4 से 22.4 कट गया, नीचे आ गया one by two, one by thirty two, one by sixteen. Two से कट करो, टू वन जा, टू सिक्सटीन जा, टू एट जा। हाँ, one is to one, one by sixteen, one by eight. ऐसा कोई ऑप्शन दिख रहा है क्या आपको? ना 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 ना, अभी फ्रैक्शन में है ये। फ्रैक्शन को सिंप्लीफाई करिए, डिनोमिनेटर को क्या ले लें, एलसीएम ले लें। डिनोमिनेटर से गायब करने के लिए डिनोमिनेटर का एलसीएम ले लीजिए। सिक्सटीन और एट का एलसीएम बेटा सिक्सटीन होगा। पूरे इक्वेशन में सिक्सटीन से मल्टीप्लाई करिए तो ये हो गया सिक्सटीन, ये हो गया वन, ये हो गया टू। आ गया, आ गया ना बेटा? हम्म। हम्म। अच्छा इसका रेसिप्रोकल कर रहा हो? नहीं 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 यार, ये रेशियो का रूल है ना, रेशियो प्रोपोर्शन का। जानते हो क्यों नहीं होगा? जान रहे हो क्या इसमें होता क्या है बेटा? प्रोपोर्शन का मतलब ऑलरेडी रेशियो होता है, यानी क्वेश्चन ऐसे दिया one by one upon one by sixteen upon one by eight, ये हो गया ना, ये आएगा ना ऐसे। आप सोचिए इसका रेसिप्रोकल करेंगे गलत आ जाएगा ना, इसलिए ऐसा नहीं करते हैं इसको। ये क्वेश्चन मैं करवाया हूँ, ये ट्वेंटी टू पॉइंट फोर वाला ना। हम्म, मोल निकालना है, वॉल्यूम दे दिया है। पहले बताओ नॉर्मल स्टोइकियोमेट्री या लिमिटिंग है? हैं? शुरू में ही करवाए थे, शुरू में करवाए बेटा। हाँ तो एच सी एल का मोल निकाल लोगी ना, करवा दूँ? प्रीति, खुशी, अरे क्या नाम है, सिद्धि, सृष्टि, बता दें बेटा, कर लोगी तुम? अच्छा देखो जो क्वेश्चन मैं बोल रहा था एक्सेस वाला, जस्ट इसके बाद देखिए उसके बाद वाला क्वेश्चन है। हाँ, जो भी है, नहीं नहीं ये इसके नीचे वाला ट्वेंटी टू पॉइंट फोर के नीचे वाला माइनस कर दोगे। हाँ चलिए ये क्वेश्चन करिए। क्वेश्चन है ना सबके पास ये वाला, लिखा है मैग्नीशियम को बर्न कराया जा रहा है ऑक्सीजन के साथ, तो रिएक्शन क्या होगा? Mg plus O two gives M G O, यही होगा ना। बैलेंस करेंगे तो ये हो जाएगा टू एम जी ओ और यहाँ पे आएगा टू। कोशिश करिए इसको, यही क्वेश्चन मैं बोल रहा था। हाँ करिए, क्योंकि एक्सेस तो निकल जाएगा, उसके बाद बोला एक्सेस का अमाउंट कितना होगा।
हाँ बेटा ट्वेंटी फोर होगा। कैलकुलेशन है, थोड़ा कॉम्प्लेक्स है। खा लिए समोसा? बताएं इसको। बताएं? नहीं, मैग्नीशियम होगा शायद। ऑप्शन वन कॉल किए बेटा। चलो देखते हैं। चलिए नहीं जरूर, ये तो पहला तो सही है, मैग्नीशियम होगा। चलो बेटा देखो, ये तो पता ना लिमिटिंग लगेगा, एक से ज़्यादा रिएक्टेंट दिया। चलिए आइए चेक किया जाए।
यहाँ बोला है कि मैग्नीशियम का मास बेटा वन ग्राम लिया है। मास ऑफ़ मैग्नीशियम बोल दिया, वन ग्राम लिया है। और ऑक्सीजन का मास कितना ले लिया है यहाँ पे? पॉइंट फाइव सिक्स ग्राम। यही है ना? क्लोज वेसल में लिखा है, बोला है कौन सा रिएक्टेंट बच जाएगा। बचने का मतलब जो एक्सेस होगा वही बचेगा ना। चलिए एक काम करिए, तो लिमिटिंग रीजेंट चेक करने का तरीका क्या होता है? Given value upon stoichiometry. Given value पे क्या लेते हैं? या तो मोल या तो वॉल्यूम। कहीं मोल दिया बेटा? तो एसटीपी का कंडीशन तो दिया नहीं है, तो वॉल्यूम निकाल नहीं पाएँगे। तो एक काम करिए, इस मास को किसमें पहले बदल लिया जाए? मोल में। तो number of mole of magnesium निकालोगी तो फॉर्मूला क्या? Given mass upon molar mass आएगा। Number of mole of oxygen निकालेंगे तो फॉर्मूला क्या? Given mass upon molar mass. एकदम क्लियर है ना बेटा? चलिए <clears throat> सिंप्लीफाई कर लिया जाए इसको यहीं पे। Zero point zero four one, इसको thirty two point thirty two point five six आ रहा है। नहीं नहीं, गलत है, गलत है, गलत है, गलत है, गलत है। हम्म, चलो इसको सॉल्व कर लेते हैं हम लोग। Fifty six by thirty two ये हो जाएगा। हाँ, sixteen seven four, four one जा फोर रह गया थ्री, फोर सेवन जा one point seven into ten to the power minus two, क्या आ रहा है? Zero point zero one seven, zero point zero one seven ना बेटा। हम्म, हम्म, चलिए ये तो मोल निकल गया। अब आपको चेक करना है limiting, checking for limiting reagent. चलिए चेक करने का तरीका, गिवन वैल्यू, गिवन वैल्यू पे क्या ले सकते हैं बेटा? मोल ले सकते हैं ना। तो इसका मोल है 0.041 और इसकी स्टोइकियोमेट्री कितनी आ रही है? टू। सिंप्लीफाई करोगे तो कितना आएगा? Zero point zero two zero two और ये हो गया जीरो फाइव हो गया। यहाँ पे निकालोगी तो इसका आएगा गिवन वैल्यू है zero point zero one seven और इसकी स्टोइकियोमेट्री है one, zero point zero one seven. जिस जो रेशियो छोटा वो लिमिटिंग, कौन छोटा? ऑक्सीजन छोटा। हम्म, तो O two is limiting reagent, ये तो क्लियर है। नहीं एक्सेस बोला है, सही तो किए हो। हाँ बोला है एक्सेस कौन है बेटा? लिमिटिंग वो होता है जो कम है, जो खत्म हो जाए। तो बताइए मैग्नीशियम क्या हो गया? एक्सेस रीजेंट हो गया। Magnesium is excess reagent.
यानी मैग्नीशियम बचेगा ना? तो पहला ऑप्शन आप क्लिक करिए, इसमें चार ऑप्शन है, magnesium magnesium O two O two. एक तो क्लियर हो गया, मैग्नीशियम आएगा। हाँ ये तो बड़ा आसान होता है। दूसरा पार्ट निकालना है आपको कि कितना मैग्नीशियम बच जाएगा, ये पूछा है ना, कितना रिएक्टेंट बच जाएगा। तो जरा आइए यहाँ पे स्टोइकियोमेट्री पे। अच्छा ऑलरेडी ये जूम इन है, स्टोइकियोमेट्री पे आइए यहाँ पे। हम्म बेटा प्रोडक्ट किस पे डिपेंड करेगा, ऑक्सीजन पे कि मैग्नीशियम पे? जो लिमिटिंग होता है ऑक्सीजन पे, है ना। कंपेयर किसका करना है, मैग्नीशियम का। अच्छा बताओ जरा, ऑक्सीजन की स्टोइकियोमेट्री कितनी है बेटा? अच्छा ये बताओ, आपको ये बताया था मैंने कि जो लिमिटिंग होता है वो पहले ख़त्म होता है, प्रोडक्ट उसी पे डिपेंड करता है। अब जो पहले ख़त्म होगा, दूसरा वाला जो बच जाएगा वो भी कितना पहले रिएक्ट करेगा, जितना कम होगा, जो मिनिमम वाला होगा उसी के हिसाब से रिएक्ट करेगा ना। यानी मान लीजिए ऑक्सीजन टेन ग्राम रिएक्ट कर रहा है तो मैग्नीशियम को भी कितना रिएक्ट करना पड़ेगा, टेन ग्राम। ऑक्सीजन अगर टू मोल रिएक्ट कर रहा है तो मैग्नीशियम को भी कितना रिएक्ट करना पड़ेगा, टू मोल। बोलो बात समझ में आ रही है? बाकी सारा मैग्नीशियम बच जाएगा। बात क्लियर है? जरा कंपेयर करिए, ऑक्सीजन की स्टोइकियोमेट्री मैग्नीशियम की स्टोइकियोमेट्री कितना हो रहा है, डबल हो रहा है। यानी जितना भी ऑक्सीजन रिएक्ट करवाएँगे मैग्नीशियम उसका डबल रिएक्ट करेगा। बात क्लियर है? तो डायरेक्टली लिख सकते हैं ना कि कितना मैग्नीशियम रिएक्ट कर सकता है, डबल ऑफ ऑक्सीजन का मोल कितना रिएक्ट कर सकता है, बाकी सारा क्या होगा, बच जाएगा। ऑक्सीजन का मोल निकल चुका है ना, ऑलरेडी निकाले हैं ना। हम्म, इतना क्लियर है ना? तो यहाँ लिख दूँ, समझ जाओगे ना कि अलग से है। Now number of mole of magnesium react, react कितना करेगा बेटा, two into number of mole of oxygen. बताओ ऑक्सीजन का मोल कितना आया था यहाँ पे, zero point zero one seven. Simplify करेंगे तो कितना आएगा, zero point zero three four. इतना रिएक्ट करेगा, बाकी सारा, बाकी सारा बचेगा। और पूछा क्या है, कितना लेफ्ट होगा, लेफ्ट का मतलब बच जाएगा। तो जरा बताओ मैग्नीशियम का मोल कितना था पूरा, कितना रिएक्ट किया, कितना बचा, माइनस कर दो, आ गया, आ गया बेटा। Hence number of mole of magnesium left, first आया ना, कितना किया, टोटल कितना मोल था, zero point zero four one, कितना रिएक्ट किया, zero point zero three four, आ गया, मिल रहा आंसर पहला। <coughs> ये और एक साथ आ रहा है जीरो पॉइंट, क्लियर है ना वो, हाँ वो अप्रोक्सीमेशन में कहीं आया है इतना तो। Forty one minus thirty four कितना होगा बेटा, कहीं कैलकुलेशन मिस्टेक हुआ है क्या, कैलकुलेशन चेक करो, वो सारा कैलकुलेशन सही है ना। हम्म, zero point zero four one, zero point zero one seven, Zero point zero one seven actual में है क्या? सुनो, सब सही है, उसमें पूरा एग्जैक्ट आंसर निकाला है। वो ले रहा है zero point zero one seven five, इसको वो लिया है zero point zero one two eight. तो आई होप समझ में आ गया ना? वो क्लोज आंसर है, मैच कराने आ जाएगा। हाँ हाँ, तो कम वाला आ जाएगा ना, क्लियर है? चलिए चलिए आइए, धन्यवाद सर। नहीं सर बच्चे खा गए, बोलने सर आपको नहीं दूँगा। आओ ले लिए हमसे, हम ले रहे हैं, नहीं पीने जाओ। हाँ सर ले ले रहे हैं, सब बेचारे बच्चे भूखे हुए हैं सर यहाँ पे। <laughs> साढ़े नौ बजे से लग रही है, ग्यारह। का है खाना बनाना होता है तुमको इसका? चलो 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 बेटा एक क्वेश्चन और करिए तो इसके बाद वाला। क्वेश्चन नंबर, हाँ बेटा, अच्छा खा लो खा लो खा लो बेटा खा लो। सब तो हम ही खाते, तुम क्या खाओगे? तुम डाइटिंग पे हो ना? खाओ बेटा खाओ, तो खाओ। एक किस क्लास में है भाई तुम्हारा? क्या नाम है? उसके अगले साल फिर तुम्हारा आएगा। खा लो, नहीं चिढ़ाएँगे, खा लो। अरे वो क्रॉप कर लेंगे सर।